नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे एक और यूट्यूब वीडियो में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो और मतलब मन था बनाने का, सारा कुछ मतलब बता ही चुका हूँ मैं कि मैं थोड़ा व्यस्त हूँ और मतलब घर में काम वाम सब चल रहा है, तो इस सब के बीच में मुझे मतलब मैं मजबूर हो गया कि वीडियो बनाने पे बहुत सारे कमेंट्स मुझे भी आ रहे थे। तो बहुत महत्वपूर्ण ये वीडियो होने वाला है, प्लीज़ पूरा वीडियो ध्यान से देखें, समझने की कोशिश करें, क्योंकि तभी आप समझ पाएंगे। और मतलब इससे ज़्यादा और क्या बोल दूँ, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक कन्फेस ज़रूर करना चाहूँगा, एक चीज़ कन्फेस करना चाहूँगा कि जब मैं यूट्यूब पे आया, मतलब इससे पहले मैं जब यूट्यूब पे नहीं था, जब नया नया यूट्यूब पे आया तो नहीं पता था मुझे, ए बी सी डी नहीं पता थी यूट्यूब पे कैसे काम किया जाता है, क्या किया जाता है, क्या नहीं किया जाता है। इससे पहले दो तीन चैनल ऑलरेडी बंद करवा चुका हूँ। ये चैनल फाइनली मैंने देखा, बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं और बहुत सारे रिव्यूअर हैं, उनको मैं फॉलो करता था। तो मैंने सोचा जब ये लोग भी वही बकबक कर रहे हैं, ये लोग बकवास कर रहे हैं, तो यार थोड़ा बहुत तो हम भी मूवीज़ के बारे में जानते हैं, हम क्यों नहीं कर सकते। तो वहाँ से एक हिम्मत आई और हमने यूट्यूब चैनल खोला और धीरे धीरे जो है वो करते करते आप लोगों का प्यार मिला और यहाँ तक आ गए हैं और आगे भी पहुँचेंगे भगवान की कृपा से। लेकिन एक चीज़ जो मैंने बड़ी ही अच्छी ऑब्जर्व की, जिसको सीखने में या समझने में मुझे थोड़ा सा समय लगा, एक मूवी आई थी, मैंने उस मूवी का मतलब जो मेरे दिल से आवाज़ थी वो मेरी निकली थी, राधेश्याम की मैं बात कर रहा हूँ। मुझे मूवी अच्छी लगी थी और मैंने उसका अच्छा मतलब पॉजिटिव जो मुझे लगा था लिटरली मैंने वो किया था। मैं उसको अपलोड ही करने वाला था कि मुझे तीन चार रिव्यूअर के रिव्यू दिखते हैं जिनको मैं पहले से देखता चला आ रहा था, और फिर मैंने वो जो मैंने बोला था, जो मैंने वीडियो बनाई थी वो मैंने डिलीट की और नेगेटिव बोला उस चीज़ के बारे में, क्योंकि मुझे लगा कि शायद से सब लोग ऐसा बोल रहे हैं तो मुझे भी ऐसा बोलना चाहिए, लोगों को पसंद नहीं आई है तो मुझे भी नहीं आना चाहिए। लेकिन मुझे वो वाकई में अच्छी लगी थी, आज भी मतलब बहुत मेमोरेबल मूवी है वो मेरे लिए राधेश्याम, और मुझे उसमें कहीं पे भी कोई भी कमी नहीं लगी थी। फिर मैंने वो रिकॉर्ड करके आपको मिल जाएगा हमारे चैनल पर, फिर मैंने उसका नेगेटिव रिव्यू जो है वो वो करके मैंने डाला, पोस्ट किया। फिर धीरे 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 पता चला जितने लोगों को मैं फॉलो करता था, जितने बड़े बड़े यूट्यूबर हैं जिनके मिलियंस में या के में सब्सक्राइबर्स हैं, उनकी औकात मुझे पता चलना स्टार्ट हुई धीरे धीरे कि कैसे काम किया जाता है। समझ में आने लगा कि कौन सा रिव्यू पेड है, कौन सा अनपेड है, कौन सा दिल से किया जा रहा है, कौन सा और लोगों का रिस्पॉन्स देख के किया जा रहा है। जबकि एक जेन्युइन रिव्यूअर मेरे हिसाब से या मेरे ख्याल से क्रिटिक्स वो होता है जो पहली बार मूवी देखे और जो उसका जेन्युइन ओपिनियन है वो आपके सामने रखे, जो कि कल मुझे लगा और मैंने आदि पुरुष के बारे में बोला। अब देखिए बात घूम फिर के वहीं आ जाती है, शब्दों की ताकत। मैं आपको एग्जाम्पल दे चुका हूँ, वो मैंने बताया था वो किसी कंट्री में दो हज़ार लोगों ने मास सुसाइड किया था ओनली शब्दों की वजह से। आज की डेट में क्या हो रहा है, जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, आ, सब लोगों को पता है, दस दस आठ आठ चैनल खोल के रखे हुए हैं। एक यूट्यूबर क्या होता है, एक यूट्यूबर तब सक्सेस होता है जब उसके पास ऑडियंस हो जाती है, समझ रहे हैं।
आज हमारे पास पता है दो ढाई हज़ार लोग हैं, ज़्यादा लोग नहीं है हमारे पास, तो ऑडियंस आज हमारी उतनी ही है, मतलब कम ही है। जिनके पास लाखों में सब्सक्राइबर्स हैं वो उनकी बात सुनते हैं, समझते हैं। आज की डेट में वही सीन बन गया। ये पहले नहीं होता था। पहले जो मूवीज़ बनती थी पहले कुछ अता पता नहीं होता था। आप देखें पहले के लोग मूवी देख के आते थे और इस तरह की चीज़ें उन्हें सुनने को नहीं मिलती थी, तो मूवी वो कल्ट क्लासिक बन जाती थी। अंदाज अपना अपना मूवी मुझे अभी भी याद है, उस टाइम की फ्लॉप मूवी थी, लेकिन आज की डेट में वो कल्ट क्लासिक मूवी मानी जाती है। जब भी टीवी पे आए लोग देखना पसंद करते हैं। आज की डेट में क्या हो गया है, मूवी आप देखने जाएंगे थिएटर में, उससे पहले आपको सौ रिव्यूज़ ऐसे सुनेंगे, कानों में वो चीज़ें आपके भर दी जाएंगी जो नहीं भरना चाहिए। उनका इम्पैक्ट सीधा आदमी के दिमाग पर के दिमाग पर पड़ता है, ठीक है। अगर वो आज ये सारी चीज़ें ना होती और एक जेन्युइनली अगर आज अगर इंसान मूवी देखने जाता, अपने पसंद से जाता और मूवी देख के आता, तो वो कहीं ना कहीं उसे पसंद आ जाती। वो चीज़ मैंने सीखी कि लोगों ने बहुत कोशिश की, मतलब बहुत कोशिश कोशिश करते हैं लोग। मैं आज भी ये बोलने नहीं आया हूँ कि कल मैंने जो बोला वीडियो में मुझे आदिपुरुष का टीजर अच्छा लगा, मुझे अभी भी अच्छा लगा और बहुत अच्छा लगा। और मैं अभी भी एक ही बात पर अड़े हूँ कि ये मूवी साल की नहीं, इस दशक की सबसे बड़ी मूवी बन सकती है। मैं अभी भी इस बात पर अड़े हूँ। मैं उन मुद्दों को उठाना चाहता हूँ जिन लोगों ने, जिन चार चूतियों की वजह से लोगों ने अपनी जो है वो, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है, देखो एक इंसान गलत बोले, दो इंसान, तो अलग अलग ओपिनियन हो सकते हैं। ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स का, ऐसा लग रहा है इन लोगों ने बैठ के सलाह की है। कोई चीज़ आती है ये लोग बैठ के ग्रुप में डिस्कस करते हैं कि हमें अच्छा लगा नहीं लगा, वो सारी चीज़ें ये लोग करते हैं, फिर जो है वो रिव्यू करते हैं। सूरज कुमार का पता है, जलसा जैसी मूवी को मास्टरपीस बता सकता है। जब लोगों ने उसका बजाना स्टार्ट किया कि जलसा कहाँ से उसे मास्टरपीस लगी, उसने वो वीडियो हटा दिया, प्राइवेट ही कर दिया। BNFT TV वाले को आप देखें, ये ये बंदा इतना है, मतलब इसकी अभी दाढ़ी मूछ तक नहीं आती है और ये बड़ी बड़ी मूवी के सीजीआई समझा रहा है लोगों को, जहां 500 करोड़ खर्च किए हैं उसके मूवी के सीजीआई समझा रहा है। और ये प्रॉपर, मैंने आज तक उस उस चूतिए का एक भी वीडियो नहीं देखा, कभी कभार देखना। मुझे सिर्फ इतना पता है कि ये हॉलीवुड का कीड़ा है। अगर यही कोई मूवी हॉलीवुड की होती ना आदि पुरुष, सब लोगों को पसंद आती है। वो मतलब इतना खाता इतना खाता आप लोगों को, क्यों? क्योंकि उसके पास ऑडियंस है। ऑडियंस एक मतलब जनता होती है जो आपको बना सकती है, जो बिगाड़ सकती है। मैं कई बार बोल चुका हूँ। और कई जनता तो ऐसी होती है कि मतलब आप उनके लिए सब कुछ होते हैं, आपने जो बोल दिया वो वो करेंगे, ठीक है, वही जनता का होता है। इन लोगों ने जहाँ से स्टार्ट किया कि आदि पुरुष में वीएफएक्स है, सीजीआई है, सारा कुछ है, तब तुम्हें कौन सी मौत पड़ी थी जब तुमने ब्रह्मास्त्र के वीएफएक्स को ट्रोल किया था? उसमें वीएफएक्स वीएफएक्स हो तो तुम्हें दिक्कत, वीएफएक्स ना हो तो तुम्हें दिक्कत, सीजीआई हो तो तुम्हें दिक्कत, सीजीआई ना हो तो तुम्हें दिक्कत। क्या देखना चाहते हो? अब अरुण गोविल की रामायण, जो रामानंद सागर की रामायण, उससे कंपेयर कर रहे हैं इसको। मैं कह रहा हूँ आज की डेट में रामानंद सागर की रामायण बनती, उसको उसको नहीं छोड़ते ये लोग। ये लोग किस जात के हैं, किस जाति धर्म के हैं, उसमें कमियां निकालते। आज इतनी अच्छी मूवी, पहले से तो उन्होंने बोला नहीं था कि हम इस तरह की एनिमेटेड या कार्टून टाइप मूवी बनाने वाले हैं, उन्होंने कुछ नहीं बोला था। उन्होंने बोला था कि आदि पुरुष एक मूवी आने वाली है, ठीक है। अगर आप जेन्युइनली कंटेंट देखना चाहते हैं, आदि पुरुष में कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। रामायण हर एक हिंदुस्तानी के दिल में बसी है, रामायण का कोई एक पार्ट आपको देखने को मिलेगा। अब वो कैसे दिखाता है एक डायरेक्टर, हर डायरेक्टर का अलग विजन होता है, हर कोई ऐसा राजा मौली नहीं बन सकता। राजा मौली का भी नाम बड़ा सुनने में आ रहा है कल से, जो मैं देख रहा हूँ कि राजा मौली ने जो रामचरण को दिखाया था, ये दिखाया था, वो दिखाया था। देखो मैं बोल चुका हूँ, एस एस राजामौली को टक्कर देने वाला कोई भी डायरेक्टर अभी तक तो इस इंडिया में या इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ है, तो उससे कंपेयर करना छोड़ दो। मैं किसी को किसी से कंपेयर नहीं करता। ओम राउत एक अलग डायरेक्टर है, हर डायरेक्टर का एक अलग विजन होता है, उनका ये विजन था जो कल हमें देखने को मिला। दूसरे बड़ी बात, कंटेंट कंटेंट का रंडी रोना जो लगा के रखते हैं, अब कंटेंट आपको आ रहा है सामने, मतलब प्रभास आपको नेवर बिफोर अवतार में दिख रहे हैं, इस तरह के रावण आपको दिख रहे हैं। उनका विजन था रावण को, रावण की एक, रावण का जो नाम है, आ, रावण को सुन के एक अंदर से किस तरह की फील आती है, किस तरह से इमेज बनती है कि बड़ा ही खूंखार प्रखंड अखंड महाज्ञानी एक इंसान होगा, वो सैफ अली खान के लुक में झलक रहा है। अब आप उसको लुक को जज कर लें, दाढ़ी को जज कर लें, सारा कुछ कर लें, उसके मतलब वो उस पर उड़ता हुआ आ रहा है, उन चीज़ों को जज करें तो सबसे तुम्हें झांट नॉलेज नहीं है। मैं लिटरली बता रहा हूँ, तुम जो सीजीआई पे ज्ञान पेल रहे हो ना, ये हॉलीवुड से आया है, तुम हॉलीवुड के कीड़े हो, तुम अंग्रेजी कीड़े हो, तुम भारतीय संस्कृति को कभी नहीं समझ सकते। ये मैं लिख के दे रहा हूँ, ये सब हॉलीवुड के चाटुकार हैं और कुछ नहीं है। हॉलीवुड अगर ये मूवी आती, हॉलीवुड को ये लोग बजा बजा के इतना फेमस कराते, इन्हीं लोगों के वजह से ये हाल होता है इंडिया में कि हॉलीवुड की मूवी हमारी इंडियन मूवी को पीट के चली जाती है, इन्हीं चूतियों की वजह से होता है। और ये ये अभी अभी ये रुकेंगे नहीं, ये आगे चलते चले जाएंगे क्योंकि इनके पास ऑडियंस है। मैं बोलता हूँ जनता के हाथ में सब कुछ है, जनता बना भी सकती है, जनता बिगाड़ भी सकती है। वो चीज़ इन्होंने नोटिस कर लिया और उसी चीज़ का ये लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। सारा सारी चीज़ें बॉलीवुड से कंपेयर कर रहे हैं। आप एक फ्रेश कंटेंट की तरफ देखें कि एक नया डायरेक्टर है, उसकी सिर्फ दूसरी मूवी है, पहली मूवी उसने इतनी अच्छी दी, दूसरी मूवी है प्रभास एक नेवर बिफोर अवतार में आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको कमियां निकालनी है तो उसके कंटेंट में निकालिए। अब जैसे मेरा भाई बोल रहा था कि जो भगवान श्री राम ने वनवास काटा था वो सफ़ेद कपड़ों में नहीं काटा था, जो सफ़ेद कपड़े उन्होंने पहने हैं, थोड़ा ड्रेस जो है वो डिजाइनर दिखा दी गई है, मतलब सफ़ेद धोती उन्होंने पहनी है खादी की। इन सब चीज़ों पर नोटिस करना चाहिए। लेकिन लोगों ने नोटिस क्या किया, सीजीआई और वीएफएक्स फलाना ढिकाना कि एनिमेटेड मूवी है, कार्टून मूवी है, इन सारी चीज़ों को लोगों ने जो है वो, और ये कहीं से नहीं आया मेरे दोस्त, कहीं से नहीं आया, इन सारे लोगों के बीच में जो है वो चर्चाएं हुई होंगी। और ये सूरज कुमार तो मुझे लगता है ये सबके रिव्यू देखने के बाद ही अपना रिव्यू देता है, जो रिस्पॉन्स आ रहा है, क्योंकि कम्युनिटी के साथ चलना है। जैसा मैंने पहली बार में गलती की थी कि मैंने सोचा यूट्यूब पर सब लोग ऐसे कर रहे हैं तो ऐसे वीडियो चलती होगी, तो मैंने भी वो है जो इन सब के साथ जो है वो, लेकिन बाद में वो चीज़ मैं समझा। और ये B N F T T V वाला, इसने तो मतलब इसकी मैं क्या ही बोल दूँ, आठ दस चैनल बना के बैठा है और हर चैनल पे चूतिए बना रहा है, इतना चूतिया बना रहा है, इतना चूतिया बना रहा है कि लोग पता नहीं कैसे देख लेते हैं, मुझे ये तक समझ में नहीं आ रहा। यही चीज़ मुझे हिम्मत देती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि तुम क्या कर रहे हो, तुम बकबक कर रहे हो, कुछ तुम्हारा कंटेंट नहीं है, इसको कंटेंट बोलते हैं, एक बार मैं वीडियो बना के अपलोड कर दिया।
मैं इसी इन्हीं सब चूतियों की वजह से मेरे अंदर कॉन्फिडेंट आता कि आठ आठ चैनल पे सिर्फ हंग रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, कोई काम की बात नहीं करते, सिर्फ हंग रहे हैं। हॉलीवुड के वीडियो मिलेंगे आपको, सी जी आई वी एफ एक्स तोड़ मरोड़ के वो सारी चीज़ें आपको दिखा देंगे, लोगों को वो पसंद आ रहा है तो हम तो जेन्युइन बात कर रहे हैं। और मैं अभी भी यही बोलूँगा, आदि पुरुष का टीजर बहुत सही टीजर है। अगर ऐसा ना होता तो बीस घंटे में चौंसठ पैंसठ मिलियन व्यू इस पर नहीं आते। चौबीस घंटे में अलग से बात करेंगे। हर एक डायरेक्टर का अलग विजन होता है, ओम राउत का अलग विजन है, उन्होंने ड्रेस कैसी डिजाइन की है, सारी चीज़ें कैसी डिजाइन की है। आप मूवी आने तक का वेट कीजिए, ट्रेलर आने तक का वेट कीजिए, तब आप डिस्कशन कीजिए। मूवी देखने जाएंगे तब हमें पता चलेगा। हमने तो देखो नेवर बिफोर अवतार में देखो, मुझे हॉलीवुड का कीड़ा नहीं है ना मैं हॉलीवुड देखना पसंद करता हूँ। मैंने पहली बार इस तरह का टीजर देखा है, इस तरह के ग्राफिक्स देखे हैं, इस तरह का वीएफएक्स देखा है, मुझे बहुत सही लगा। मैं वीएफएक्स ग्राफिक्स का सीजीआई का कभी मैंने रंडी रोना नहीं किया, ना मैंने ब्रह्मास्त्र के टाइम पे किया था, ना मैंने अभी किया और ना मैं कभी कवर करूँगा जीवन में। कंटेंट आएगा, हमारे भारतीय संस्कृति से जुड़ी कोई भी चीज़ आएगी मैं उसको दिल खोल के सपोर्ट करूँगा, चाहे आज की डेट में वो रामानंद सागर की रामायण होती या ओम राउत की जो है वो आदि पुरुष होती। इसके अलावा और मैं कुछ नहीं बोल सकता। मुझे टीजर बहुत अच्छा लगा है, टीजर वाकई में बहुत अच्छा है, बहुत पर्टिकुलर लोगों को पसंद भी आ रहा है। ये चंद चूतिए एक ग्रुप बना के सलाह करते हैं कि हमें ये इस चीज़ को फ्लॉप करवाना है तो करवाना है। अभी ओम राउत इन्हीं को इंटरव्यू इस इस चूतिए ने, अब देखिए इसी ने BNFT TV वाले ने ब्रह्मास्त्र के ग्राफिक्स पर कितने सवाल उठाए थे, लेकिन बाद में आयन मुखर्जी ने इसके सारे ग्रुप को बुलाया, इंटरव्यू दिया। आज ये ब्रह्मास्त्र की बड़ा, इनके सुर बदल गए, इनके सुर बदल गए। अगर ओम राउत इन सब के साथ कोलेब्रेशन करेंगे, इन सब के सुर बदल जाएंगे, आप देख लेना, मैं लिख के देता हूँ ये चीज़, ठीक है। तो इन लोगों का मन कभी नहीं भरेगा, ठीक है। इन लोगों का सिर्फ हेट फैलाना एक पर्टिकुलर ग्रुप है। मैं छोड़ो, मैं मानता हूँ, चलो मैं गलत हूँ, मुझे पसंद आया, मैं चूतिया इंसान हूँ, मैं अपने आप को मानता हूँ। मैंने अपने अपने दोस्तों को भेजा, जो दोस्त यहाँ पे भी नहीं है, मत कहीं कोई मस्कट में रह रहा है, कोई रशिया में रह रहा है, सब लोगों के मैंने ओपिनियन जाने, सबको ये टीजर बहुत पसंद आया। लिटरली मैं बोल रहा हूँ, सबको ये टीजर बहुत पसंद आया। अब भैया ये लोग ज्ञानी हैं क्योंकि इनके पास ऑडियंस है, सब्सक्राइबर्स हैं, सब कुछ है, तो ये ज्ञानी हो गए। शायद से मैं चूतिया हूँ, मेरे दोस्त चूतिया हैं। इसके अलावा और मैं क्या बोलता हूँ, बाकी आप लोग अपनी राय जरूर से कॉमेंट करके बताएं। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द और किसी नई वीडियो में, अब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।